सब्सक्राइब क्लास 11 मैथमेटिक्स सेट्स तो टोड़े विल डिस्क्राइब नेक्स्ट टोपिक सब्सेट्स फर्स्ट ओफोल हम सबको यह पता होना चाहिए कि सब्सेट का मीनिंग क्या होता है देखिए अक्सर बच्चों को confusion रहता है इन दो definition के अंदर काफी confusion रहता है subset और proper subset देखो बच्चों की 11th क्लास में हमारे पास सिर्फ subset की definition यूज करते हैं देखिए subset का मीनिंग क्या होता है फूर एक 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 सेट है 123 एक सेट है B मेरे पास 2135 ठीक है इसका मतलब यह है अगर अब मैं आप से यह कहा हूं बच्चों कि all the elements of a all the elements of a lies in B it means a के जितने भी elements है सारे के सारे क्या B के अंदर है बिल्कुल सही कह रहे है तो इट मींज एक सारे elements B में है तो हम क्या कह सकते हैं a is subset of B यह symbol होता है subset का ठीक है कि a के जितने भी elements है वो सारे के सारे elements किस में होंगे B में होंगे ठीक है प्रोपर सबसेट की definition लेते हैं देखो a is equal to 12 and b is equal to 213 ठीक है अब एक बड़ इस definition को और पढ़ते हैं कि a की जितने भी elements हैं वो सारे B में होंगे बड़ एक condition याद रखना दोनों की condition लगभग लगभग सेम है subset और प्रोपर सबसेट की बड़ जो थोड़ा सा फर्क है वो फर्क क्या है कि subset के अंदर क्या होता है जैसे एक example और लेता हूं मैं subset में 1,2 और B मैंने लिया 21 तो A के सारे elements B में है ये symbol होता है subset का और ये symbol होता है proper subset का ये symbol होता है किसका proper subset का तो ये दोनों symbol आपको अच्छे से के लिए रोगए subset and proper subset ठीक है तो it means subset बोलता है A के सारे elements B में होने चाहिए B के सारे elements A में नहीं होने चाहिए सबसेट के अंदर subset क्या होता है A के सारे elements B में होंगे और B के सारे elements A में हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते may and may note भी तो ये है subset and proper subset फिर से एक बर repeat कर देता हूँ मैं सबसेट क्या होता है कि A के जितने भी elements है सारे के सारे B में होंगे और B के elements A में हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं ये क्या होता है subset प्रोपर सबसेट क्या कहता है, एक का सारे elements किसमें होंगे, B में, बड़ बी के सारे elements A में नहीं होंगे, ठीक है, तो ये था हमारा subset और प्रोपर सबसेट, तो ये definition आब है, ये symbol किसका था हमारा subset का, और ये किसका है, proper subset का, इक्वल ने होता है है, इक्वल भी हो सकते हैं, अब आप है न, प्रोपर सबसेट को बूल जाएए यहां पर, ठीक है, इतना ही याद रखना था आपने, कि बस प्रोपर सबसेट की डेफिनेशन होती थी, और ये इसका सिंबल होता है, अब प्रोपर सबसेट का सिंबल, और इस चीज को अच्छी से ध्यान रखना species में नहीं तो यहां तक सिखा हम तो श्लिए आपको समझा दिया अब बच्चों को मापको आपको एक्जामपल के थुरू भी समझा देता हूं ठीक है आपको अच्छे से किलियर हो तो सबसे पहले डेफिनेशन है, every set is subset of itself, every set is subset of itself, मानलों एक set लेता हूँ मैं a, one, two, तो क्या कह सकता हूँ, a is subset of a, क्या a के सारे elements a में हैं, subset का मतलब क्या होता है, a के सारे elements, तो हमारी first definition ही क्या थी, every set is subset of itself, यानि कि a के अंदर जितने भी elements हैं, ये जितने भी हैं, क्या इस subset है, कोई भी set खुद का सबसेट है, elements का होना, अब एक पता ये, हमारे पास एक geometry box है, उसके अंदर हमारे पास 5 pen, 5 pen है हमारे पास, ठीक है, तो क्या वो पांचों के पांचों pen, उस geometry box का हिस्सा है, उसका part है, बिल्कुल है, और वो geometry box का ही तो part है, उसको उसका part बोल दिया, ठीक है, तो मतलब set A में 1 or 2 element है, उसने का A is subset of A, यानि A के जितने भी parts है, geometry में जितने भी वो है, मतलब हमारे पास जो pen है, वो सारे उसी के अंदर तो है, तो सेम चीज यहां पर है, यह हमारा A है, इसके अंदर element है 1 or 2, तो A के सारे element A में होंगे, तो it means क्या हो जाएगा, यानि every set is subset of itself, बच्चों, definition आ जाती है, काफी बार objective में आब, ठीक है, तो सारी definition को अच्छे से cover करके चलेंगे, अब मैं आपको subset बनाना सिखाता हूँ, how can we make subsets, ठीक है, एक definition आती है, subsets की, देखे कैसे बनाते हैं, subsets, वो discuss करते हैं, मालो एक set आपके पास ये 1 or 2 है, मुझे इसके subsets त्यार करने हैं, तो सबसे पहले में subsets कैसे बनाऊंगा, subsets कैसे बनेंगे इसके, सबसे पहले बनेगा one, अब देखे मैं समझाता चाओ चल रहा हूँ आपको, क्या one इसका subset है, it means कि ये element इसके अंदर है, बिलकुल है, ठीक है, next one is two, क्या two इसका subset है, इसको बहुत है subset, ये एक set था, ये एक set का symbol है, इसके अंदर जो element है, इसके अं subset है, और एक ही खुद बन जाएगा one two, अब itself हमने पढ़ा था, ठीक है, one two, one two, अचा, अगर मैं आप से एक simple सी language में पूछू हूँ हिंदी में, कि अब इसमें और क्या बचा, तो आप क्या कहोगे, सर कुछ नहीं बचा, क्या कहेंगे, सर कुछ नहीं बचा, और आपको या empty set आपको याद होगा, क्या बच्चों इसको, empty set, या नहीं कि इस set a के अंदर, one two, one two, और five, इसके अलावा, इस set a में और कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, one two, one two, और five, इसके अलावा कुछ भी नहीं है, तो इसका एक formula होता है, कि कैसे आप identify करेंगे, two raise to power, n होता है, इसका formula, subset निकालने का, ठीक है, subset निकालने का formula क्या होता है, two raise to power, n, तो अभी हमारे पास कितने elements थे, one और two, तो इसका formula क्या बनेगा, two raise to power two, result is four, तो चार बने आपके, one, two, three, four, एक और example लेता हूँ, शायद आपको ये चीज़ें और अच्छे से clear हो one, ठीक है, फिर बनाऊंगा में two, then three, इसके बाद देखो, एक तो one हो जाएगा, अकेला two हो जाएगा, और three हो जाएगा, इसके बाद आजाएगा, one, two, फिर, one, two, दो दो गए ना, अब आप two, two के pair लेके चलो, फिर one, three, फिर two, three, ऐसे रखेंगे ध्यान रखना आप, और क्या आजाएगा, one, two, three, वे कुरा खुद बन जाएगा, और एक और बच गया, और वो क्या था, five, इसके अंदर ये सब तो थे, इसके लावा और क्या है, कुछ नहीं, कुछ नहीं मतलब five, तो five तो सब का subset होता है, five तो सब में आएगा, तो कितने elements थे, one, two, three, तो rule क्या थ है, तो total 8 हमारे पास subset बन गए, ठीक है, तो एक example और लेके चलता हूँ, मैं, one, two, three, और four, ठीक है, काफी questions हैं, subsets के उपर, जो हमारी next exercise and CRT की, तो इसमें अगर 4 है, तो 4 में आप कोई confirm होगा, two raised to power four, it means 16 बनेंगे subsets, सबसे पहले बनेगा five, फिर बनेगा one, फिर बनेगा two फिर बनेगा three, और फिर बनेगा four, तो ये चार तो क्या आगए, मेरे one one वाले आगए, अब अगले चार next four लेता हूँ, मैं किस के, ये कोमा लगा देना बच्चों, इन सब के बीच में, next में लेता हूँ, two two के gap, one और two, ठीक है, one three, one four, ठीक है, two three, two four, one two, one three, one four, two three, two four, औ ये तो मेरे पास क्या होगे, one two three four, five six, ये मेरे पास two two, दो दो के pair वाले आगए, अब मैं कौन सा लोगा, जो तीन तीन वाले pair के हैं, तो तीन तीन मतलब one two three, इस तरह से, one two three, ठीक है, फिर one three four, ठीक है, उसके बाद आजाएगा two three four, तो ये कितना होगा, one two three four, five six seven eight nine, ten eleven, twelve, thirteen, fourteen, अब दो pending है, एक आजाएगा, one three four, one two four, one two, और four, ये नहीं था यहापे, one two four, और last में क्या जाएगा, जो इन सब का एक combine है, one two three four, तो ऐसे two raise to power four कितने होगे, मेरे पास sixteen होगे, तो इस तरह से आप subset बना सकते हो, एक बड़ा confusion रहता है, इस तरह के question में, मानलों ये subset कैसे बनाएंगे, कफी अच्छे-चे question है, subset के उपर, जितने ज्यादा question करेंगे, उतनी अच्छी practice हो जाएगे आपकी, तो इसके subset कैसे बनेंगे, अब वो देखते हैं, तो इसमें कितने elements हैं, पहले ये सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी है, तो टोटल how many elements are there, one or two, there is not three elements, यहाँ पर तीर elements नहीं हैं बच्छों, अक्सर बच्छों क्या लगते हैं, यहाँ पर तीन elements हैं, यह five है, तो five ही यहाँ एक as an element work कर रहा है, note a five, जो हमारा पास होता है, empty set, वो काम नहीं कर रहा है, यह elements के format में काम कर रहा है, तो टोटल कितने हैं मेरे पास, one, two, three, नही नहीं, सिर्फ दो elements है, दो elements है, one और two, तो सबसे पहले आएगा, यह five, जो element पहला होता है, हम यहाँ करते हैं, one, one का बनाया था, सिर्फ आई आ गया, फिर यह अकेला elements, one, two का, फिर दोनों साथ आ जाएंगे, और एक खाली five वाला, जो कुछ नहीं इसके अलावा, तो one, two, three और four, तो total कितने होगे, चार बन गए, sorry, तो बच्चों इस तरह से हम, क्या बना सकते हैं, subset बना सकते हैं, कि subsets कैसे बनाते हैं, total how many subsets are there in a set, इसका formula भी होता है, और वो formula क्या होता है, two raised to power n, तो two raised to power n वाले formula से हम find out कर सकते हैं, तो बच्चों अब हम आते हैं, हमारी definitions के उपर, जो हमारी definitions हम discuss कर रहे थे, तो जो second definition है, कि empty set is a subset of every set, कि जो empty set होगा, वो सभी set का subset होगा, तो आपने एक बात notice की, यहां पर भी subset, यह empty set हमारा subset बना था, यहां पर भी बना था, ठीक है, यहां पर भी यह इधर last में यह भी बना था, जितने भी subset हमने बनाए, empty set क्या होता है, empty set is subset of every set, यह definition आप अच्छे से mind में clear कर लेना, कि empty set होता है, वो subset होता है, अच्छा देखिए, जब माल लो किसी भी set को, माल लो एक set A है, यह set B है, इस A को B का subset दिखाना है, यह आपने यह प्रूव करना है, A is subset to B, ठीक है, A is subset to B यह प्रूव करना है, तो आपने एक बात नोटिस की, कि यह A है और यह B है, तो प्रूव करने के लिए, हमें क्या प्रूव करना होता है, कि A के सारे elements B में होने चाहिए, सब set का मतलब यह होता है, कि all the elements of A lies in B, A के सारे elements B में होने चाहिए, तब आपने क्या करना है, कोई भ है वो set a का elements है belongs बोलते हैं ठीक है तो अब it means क्या होगा कि x belongs to a x है वो a का element है a is subset of b यानि कोई भी एक element x ले लो वो किस में belong करता है a में अगर आपने उस x को यह दिखा दिया यह show कर दिया प्रूव कर दिया कि x है वो b में भी है तो it means a अब यह जो x है यह सभी elements को represent करता है एक सोटा से एक्जामपल देता हूं बच्चों समझ में आता है आपको दो इसे मालो फॉर एक्जामपल डियो ओफिस यानि डिपार्टमेंट ओफ एजुकेशन ओफिस हमारे जो है डिस्टिक का होता है डिस्टिक इसको कोई भी बच्चों के रिगार्डिंग को इंफर्मेशन शेर करनी है स्कूल में तो तो क्या करेंगे वह सभी स्कूल को बुलाएंगे इन डिप्रिंसिपल या वाइस पिंसिल या कोई किसी भी पोस्ट जो भी डेजिंग नेशन पोस्ट होती है उना स्कूल के अंदर तो मतलब उसमें से मानलो प्रिंसिपल को बुला लिया तो क्या करता है चैरपा स्कूल के प्रिंसिपल को बुला लेते हैं ठीक है और उनको वह रूल्स बता देते हैं तो वह क्या करता है इसका मतलब यह वह समझ लेता है मतलब ओफिस की तरफ से यह मानल लिया जाता है कि ह हमने सबी स्कूल में यह मेसीज पास कर दिया यानि इसका मतलब क्या हुए कि एक स्कूल से एक बंदा अगर आ जाता है एक परसन आजाता है तो इसका मतलब क्या होगा कि वह पर ऊस पूरे स्कूल को रिपरेजनक कर रहा है जितने भी हुठ सीउ तू थाउजेट Pokémon $čd में तो वह एक परेजन उन триन हजर लोगों को रिपरेजन कर रहा है तो तीन हजर लोगों को बताने की बिलाने की आप सकता नहीं है वस उसे एक शो करने की requirement नहीं है, x को प्रूब कर दो, कि x है वो a का subset है, अब आपने x को कर दिया, इसका मतलब x है वो सब को represent करेगा, तो x क्या है, subset है a का, it means, sorry, x element है a का और x element है b का, यानि a के सारे element किसमें है, b में है, तो एक बार इस चीज को third definition को पढ़ना, एक बार क्या दिया हुआ है, if a subset to b, अगर subset दिया हुआ है, तो क्या मानना जरूरी है, x belongs to a, x belongs to b, यानि x a में भी है, और therefore x b में भी है, is true for every x, every x का मतलब जितने भी elements वहाँ पर होंगे, ये उन सब के लिए true हो जाएगा, तो इस चीज को अच्छे से आप clarify कर लेना है, एक और चीज है माननों, जैसे set a है, हम यह ऐसा अक्सर मान लिया जाता है, ऐसा यह चीज है थोड़ा सा contradiction रहता है, जो definition बता रहा हूँ, next वाले समझा रहा हूँ, a है one two, और b है two one, यह है माननों, तो एक element 3 है, वो a में भी नहीं है, एक element 3 है, वो b में भी नहीं है, तो यह एक ऐसे element है, जो a में भी नहीं है, b में भी नहीं है, इसका मतलब a subset b का हो सकता है, अगर यह होता 3 a में है, और 3 b में नहीं है, a में तो है, माननो set a लिया, आपने one two three, और set B लिया आपने 1, 2 अगर मैं यह कहूँ A is subset of B तो गलत होगा क्यों? क्योंकि यह 3 एक ऐसा element है जो A में तो है B में नहीं है इस अगर ऐसा set जो दोनों में नहीं है ना तो A में है और ना ही B में है तो A B का subset हो सकता है और नहीं भी हो सकता तो subset प्रूव करने के लिए यह वाली condition भी हम लेके चल सकते है if X does not belongs to B therefore X does not belong अगर B में नहीं है तो मतलब वो किसमे भी नहीं होगा अगर जैसे यह दिया होगा A is subset to B मतलब A के सारे element किसमे है? B में है अगर कोई element 4 है जैसे मालो यहाँ पर था यह लगा लो A is equal to 1,2 और B is equal to 1,2,3 ठीक है? एक elements 4 है अगर वो B में नहीं है अगर मालो यह condition mention है आपको A subset to B अगर 4 B में नहीं है तो definitely वो A में भी नहीं होगा क्योंकि A के सारे element तो कहाँ पर बैठे हुए है B में बैठे हुए है और कोई चीज B में नहीं है फिर वो A में कैसे होगी वो A के सारे element तो कहाँ है B में है और B में अगर कुछ नहीं है तो फिर वो A में तो possible ही नहीं है कि वो A में होगा तो थोड़ा confusion मुझे ऐसा लगता है कि शायद इस regarding थोड़ा सा confusion हो लेकिन जब आप question करेंगे टेक्स्ट बुक में से NCRT बुक में से तो आपको चीज़े देर देर के लिए स्टार्ट हो जाएंगी अब देखिए अगर मान लो जैसे एक set A है एक set A है 1,2 एक set B है 2,1 एक set A है हमारे पास 1,2 एक set B है मेरे पास 2,1,3 A के सारे element B में है और B के सारे element A में है यहाँ पर हमने क्या notice किया A subset B का बट B A का subset नहीं है तो इसका मतलब क्या हो A के सारे elements B में है और B के सारे elements A में है तो ध्यान रखना जब ऐसी condition आए न तो उसको हम कहेंगे A is equal to B या फिर आप क्या याद रखेंगे जब भी आपको ये प्रूव करना हो A is equal to B तो आप क्या प्रूव करेंगे A सबसेट है B का B सबसेट है A का A के सारे elements B में हैं और B के सारे elements A में हैं एक बार आप यहाँ भी चेक कर लो Two sets A and B are equal Two sets A and B are equal A is equal to B अगर आपको थोड़ा और क्लियर कर देता हूँ यह चीजे ठीक है Two sets A and B are equal A is equal to B Therefore A subset है B का and B subset है A का अगर आपको यह प्रूव करना है कि A और B दो equal subset है क्या प्रूव करना है? Equal So we will prove A is subset to B and B is subset to A अगर आपने A और B को equal करना है तो simple सी language में क्या याद रखना है? A के सारे element B में है B के सारे element A में है ठीक है? तो यह मेरी 5 definition थी आप इनका एक बर screenshot ले लो और फिर इसको note कर लेना ठीक है? जितने भी 5 के 5 definition है इनको अच्छे से याद रखना सबसे important definition यह होती कि every set is subset of itself और second one is empty set is subset of every set यह दो चीजें काफी important है ध्यान रखना बच्चो तो ठीक है? यह हमारे पास हो गए सबसेट्स अब हम आते हैं intervals पे क्योंकि next हमारे पास interval पे आएंगे interval है, power set है, universal set and comparable set देखे, intervals क्या होते है? next exercise में हमारे intervals intervals वाला भी एक topic है तो सबसे पहले आता है open interval, close interval semi close, semi open मैं एक बार आप यहां समझाता हूं मानलो यह दिया हुआ है 1,2 यह इस तरह से तो यहां 1 मानलो और यहां 2 मानलो यह दिया हुआ है 1,2 1,2 यहां दिया हुआ है 1,2 1,2 और यहां ले लो 2 ठीक है? और यह दिया हुआ 1,2 तो देखो बच्चों आपको समझाता हूँ open interval, close interval क्या होता है? इसको बोलते है open interval इसका मतलब क्या होता है? कि 1 और 2 के बीच के elements आपने include करने हैं बट यह ध्यान रहे कि 1 और 2 include नहीं होने चाहिए open का मतलब यह होता है कि आप यहां पे कैसे circle लगा लो एक इस तरह से तो इसके बीच वाले जितने भी elements हैं 1 और 2 के बीच में 1.1, 1.2, 1.3, 1.9999999999 तक मान के चलो आप ठीक है? बट ध्यान रखना 2 नहीं होना चाहिए बस ठीक है? open का मतलब यह होता है open interval का मतलब कि 1 और 2 यह जो limits बोलते हैं अगर यह दोनो limits अगर mention है तो open interval का मतलब होता है बश यह दो limits नहीं होंगी बाकि सब कुछ होगा 1 और 2 नहीं होगा यह ध्यान रखना है open में close interval का बोलता है? कि 1 और 2 यह इस पे dark circle लगेगा यह यह रिपरजेंट करते हैं और यह इसके बीच में यह इस तरह shaded portion आएगा तो इसका मतलब यह होता है कि 1 और 2 भी आएगा और उसके बीच के जितने भी हैं इसके अंदर include हो जाएंगे इसका मतलब क्या होता है रियल नंबर लाइन पे काम करता है तो नंबर लाइन पे से रिपरजेंट करते हैं open आएगा तो circle बनाके close आएगा तो डार्क बनाके इस तरह डार्क सरकल ठीक है close circle करके और 1 और 2 को रिपरजेंट करेंगे इसका मतलब 1 होगा 2 भी include होगा इसके बीच वाले सारे include होगे बढ़ ध्यान रहे क्या include 1 और 1 से इधर 2 से इधर वाले include नहीं होगे इसको बोलता है semi close क्या बोलता है semi close याई एक तरफ close है एक तरफ open है तो इसका मतलब 1 तो include होगा याँ dark कर लो और याँ open कर लो और 2 include नहीं होगा और अब इसको इस तरह से dark कर सकते हैं यह number line को ठीक है तो इसका मतलब 1 is included and 2 is excluded तो 2 include नहीं होगा 1 से लेके और कहां तक जाएंगे 1.999999 up to son जो भी number होता है हमारे इस तरह के वहां तक हम approach कर सकते हैं approach बोलते हैं इसको sorry 2 को approach करना not exact 2 और semi open अब के लिए हो गया होगा तो यहाँ open आ जाएगा और यहाँ close आ जाएगा और इसको हम dark circle में इस तरह से यह line को कर लेंगे इसका मतलब है 1 include नहीं होगा 2 include होगा और इसके बीच में अब इसको represent कैसे करता है वो देखो इसको represent के तरीका होता है x such that x है वो 1 1 include नहीं है तो equal नहीं आएगा 1 और 2 के बीच में x belongs to real number ठीक है अब इसको represent करना हो x such that x 1 और 2 x belongs to real number 1 भी include होगा 2 भी include होगा और इसके बीच के तो होगे सारे तो close वाले में क्या हो जाएगा equal लग जाएगा close में क्या लग जाएगा equal लग जाएगा या इसको कैसे represent करेंगे आप x such that 1 आएगा equal आएगा 1 पे 2 पे equal नहीं आएगा और यह किस पर काम करता है real number पे इसको कैसे represent करेंगे x such that 1 नहीं आएगा पर 2 इंक्लूड होगा और x belongs to real number अब यहाँ आजाओ एक बार आपको definition समझाज़ता हूँ जैसे मानलो open interval है दोनों open रहेंगे और इसका मतलब है x a और b यह सिर्फ और सिर्फ क्या लगेगा less than का equal का symbol नहीं आएगा close में क्या आजाएगा a less than वाला b वाला a भी होगा b होगा और इसके बीच के होँगे semi close क्या होता है इसमें a की तरफ close है तो a तो include होगा but b include नहीं होगा और ऐसे ही क्या है semi open तो अब अगर question आपको यह आजाए one से लेके four आपको इसको represent करना है chat builder form में तो कैसे करेंगे x such that x less than one four यानि one include हो रहा है close है तो यहाँ लगा दो equal और किसे belong करता है real number से anxiety book के question करेंगे next video में तो आप भी try कर सकते हैं अगर आप हमसे से कर सकते हैं discuss कर सकते हैं खोल के थूवर्टसप के थूवर्टसप के थूव contact number आपको मिल गए होंगे नहीं मिले हों तो आप school की तरफ से school website पर जाके भी आप ले सकते हैं ठीक है school के नंबर पर contact करके आप teachers के number ले सकते हों यह हमारा आगया इंटरवल ठीक है अब आता है हमारा पावर सेट कोई भी confusion नहीं है पावर सेट की definition में एक simple सी बात क्याद रखने है पावर सेट क्या होता है लेट ए बी ए सेट दन collection of all सबसेट क्लेक्शन ओफ ओल सबसेट क्लेक्शन ओफ कर लो इस तरह से तो 12345678 तो मतलब उन सब का collection क्लेक्शन करने के लिए भार एक सिंबल आएगा उन सब क्लेक्शन कर लिया तो यह मेरा क्या हो गया पावर सेट हो गया तो इस definition को सेट क्लियर कर लो क्या लिखा हुआ है definition में कि all subset of a is called the power set of a denoted by P of a ठीक है P of a से दिनोट करेंगे total number of subset of a finite set containing n elements of 2 raise to power n हम discuss कर चुके हैं अगर 4 elements है 4 elements है तो 2 raise to power 4 16 बनेंगे 3 elements है 2 raise to power 3 8 बनेंगे यह हमने discuss किया था कि total number of subsets कितने बनते हैं 2 raise to power n is it clear तो यह था हमारे पास power set का interval का topic अभी हमारे पास दो definition और पेंडिंग है यूनिवर्सल सेट और comparable set वो भी मैं एक बार जिल्दी से कितियर कर देता हूं फिर हम next video में कुछ questions करेंगे आप ट्राइक करना फिर हम discuss भी करेंगे उनको ठीक है subset बनते हों और किसे denote करते हैं यू से denote करते हैं यू बनाके और इस तरह से करते हैं ठीक है यह symbol होता है ए में 246 है 135 है यह given है सारे के सारे अब मुझे क्या करना है मुझे universal set बनाना है क्या बनाना है universal set तो कैसे बनता है start यह सारे set का combine combination क्या हो जाता है universal set हो जाता है तो 1,2,1 यहां से आ गया,2 यहां से आ गया,3,4,5,5 आ चुका,ठीक है 6,7,then 8,5 आ चुका,3 आ चुका,2 आ चुका,4 आ चुका,11 और 16 यह इसको बार बार लिखने की requirement नहीं है तो यह हमारे पास क्या होता है universal set होता है जिसमें सारे के सारे जितने भी elements हैं वो सब इसमें इसके under आते हैं this is called universal set ठीक है एक आता है when we are using interval on real line जब हम interval को real number line पे use करते हैं then the set of R of number taken is universal set जब number line पे लेते हैं number line पे तो यह जो R, number line होती R तो यहाँ पर number line पे जो R होता है इसी को हम क्या बोलता है universal number really number के अंदर सारे आ जाते हैं जैसे natural number है दो सब्हुआ सब्सक्राइब को इस थैने के ऐह छक्रेंतों है एक पार्ट मिलनकि मिल्के ब्लेक्राइब. टूने क्या होता है? इस तरह से यह सारी चीज़े मिलके एक बडरा पार्ट बनाएंगे उसको हम क्या कहेंगे यह उनिवर्सल सेट कहेंगे, कमपेरेबल सेट, कमपेरेबल सेट क्या होता है, टू सेट, A and B are कमपेरेबल, इफ वन ओफ देम इस सबसेट ओफ अधर, यानि हम यह पढ़ चुक हैं अच्छे से, कि या तो A है वो B का सबसेट होगा, या B है वो A का सबसेट होगा, तो क्या कहते हैं, उसको कमपेरेबल सेट कहते हैं, या तो A के सारे ऐलिमेंट किसमें होने चाहिए, B में, या B के सारे ऐलिमेंट किसमें होने चाहिए, A में, या तो A के सारे ऐलिमेंट B में, या B के सारे ऐलिमेंट A में, this is called comparable sets तो यह हमारे पास definitions थी ठीक है जो हमारे exercise 1.3, 1.4 आगी जो mention है तो next वीडियो में हम उसके questions करेंगे सिर्फ तब तक के लिए आप भी try करना इन definitions को एक बार note जरूर कर लेना बच्चों ठीक है note book के अंदर mention भी कर लेना अच्छे से जैसे हम मैंने यहां पर लिखी हुए इस तरह से definitions तो आप भी ऐसे ही लिख लेना different color के पैना आप यूज़ कर सकते हो ता कि highlight करने के लिए आप कुछ चीज़ें याद रहें अच्छे से दिखें हो highlight हो जाएं आपके definitions ठीक है तो anxiety exercise करते ही थेंक यू